बाल गुरु, Mridula Garg. लड़का तब चौथी कक्षा में पढ़ता था। इतिहास की क्लास चल रही थी। टीचर बोल रही थी कि बस बोल रही थी। ज्ञानवर्धक अच्छी अच्छी बातें, कम से कम कयास तो यही लगाया जा सकता है। सहसा उस पर नज़र पड़ी कि झपट ली। अकबर के पिता का नाम बताओ। मुझे नहीं मालूम, उसने कहा। क्यों नहीं मालूम? जो मैं कह रही थी सुन नहीं रहे थे? नहीं। क्यों नहीं? टीचर का पारा आहिस्ता आहिस्ता ऊपर चढ़ रहा था। हालाँकि उसे अपने संयत स्वभाव पर खासा गर्व था। मैं सोच रहा था। इस जवाब ने टीचर को और चिढ़ाया। अच्छा वाकई? किस बारे में सोच रहे थे? बारे में नहीं, बस सोच रहा था। वाह, हम भी जाने क्या सोच रहे थे। वो पता होता तो मैं सोचना बंद न कर देता, गहरी सोच में डूब कर उसने कहा। टीचर का दिमागी थर्मामीटर टूटने की कगार पर पहुँच गया। फिर भी खुद पर काबू रखा। वो नहीं चाहती थी कि उसका रक्तचाप और बढ़े। अच्छा, पहले लापरवाही और ऊपर से बदतमीजी। सख्त पर मध्यम स्वर में उसने कहा, चलो प्रिंसिपल के पास। प्रिंसिपल अजब उलझन में पड़ गया। सोचना शुरू किया तो सोच का दायरा बढ़ता चला गया। क्या सोचना गलत था? क्या सच बोलना गलत था? सही क्या था और क्या गलत था? ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या था? सोच विचार करके सत्य की पड़ताल करना या तथ्यों की सूची का बखान सुनना? उस दौरान टीचर उसके खिलाफ शिकायतों की एक लंबी फेहरिस्त गिनाती जा रही थी, बार बार इस जुमले को दोहराकर। हालाँकि अपने लंबे शिक्षण काल में उसने अपने गुस्से पर काबू रखना काफ़ी अच्छी तरह सीख लिया था, पर हर चीज़ की एक हद होती है। हद पार कर लेने पर किसी को उसके किए की सजा न मिले तो फिर कोई हद बाकी नहीं रहती। भाषा और मुहावरे पर उसकी पकड़ उस्तादों वाली थी। आखिर थी जो उस्ताद, वो भी इतिहास की। काफ़ी देर बोल लेने के बाद उसने पूछा, तो आपका निर्णय क्या है? सॉरी, प्रिंसिपल ने कहा। आपने क्या कहा? मैंने सुना नहीं। मैंने पूछा आपका निर्णय क्या है? वो नहीं, उससे पहले आपने जो कहा मैं सुन नहीं पाया। कुछ नहीं सुन पाए? कैसे? क्यों? टीचर अकबकाई। मैं सोच रहा था। क्या सोच रहे थे? वो पता होता तो मैं सोचना बंद न कर देता। उसने कहना शुरू किया और फिर संभल कर रुक गया। क्या वो भ्रष्ट हो रहा था? जो था उससे अलग होने के लिए उसकी उम्र शायद ज़्यादा हो चुकी थी। उसने लड़के को कड़ी चेतावनी दी, स्कूल के नियम कायदों के मुताबिक रहना सीखे। दोबारा ऐसी गुस्ताखी की तो स्कूल से निकाला भी जा सकता है। अगले दिन प्रिंसिपल ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा मांगा नहीं गया था, उसने खुद ब खुद निर्णय ले लिया। लड़का अपनी गति से चलता रहा और आखिर दसवीं कक्षा का इम्तिहान पास कर गया। उतने ऊँचे अंकों से नहीं जितने की उसके माता पिता को उम्मीद थी, पर जितने उसकी टीचर के अनुसार आने चाहिए थे।
उनसे कहीं ज़्यादा लेकर। उसकी माँ इम्तिहान से दो महीने पहले उसे पीलिया हो जाने को कम अंकों के लिए जिम्मेवार ठहरा रही थी। तो क्लास टीचर बीमारी के बावजूद उतने अंक पाने के लिए उसकी बेपनाह बदतमीज जिद को। जो भी हो, वो दसवीं बोर्ड इम्तिहान के साथ जूनियर साइंस टैलेंट छात्रवृत्ति के लिखित पर्चे में भी पास हो गया। अगले दिन साक्षात्कार या मौखिक इम्तिहान होना था कि अचानक उसे जोरों का बुखार चढ़ गया। कोई बात नहीं, माँ ने सोचा, आधुनिक चिकित्सा जिंदाबाद, एक ही दिन में एंटीबायोटिक का चमत्कार बुखार को नीचे ले आएगा। अगली सुबह वो इम्तिहान दे देगा। साक्षात्कार के लिए स्त्री की हुई साफ़ सुथरी कमीज और पैंट अलमारी में टंगी थी। बस जूते गंदे थे, बहुत नहीं पर पॉलिश की चमक से महरूम। साक्षात्कार के लायक तो कदापि नहीं। शाम घेराई, बुखार तब भी काफ़ी तेज बना रहा, जूते पॉलिश नहीं हो पाए। क्यों न इन जूतों को मोची के पास भेजकर पॉलिश करवा लें? माँ ने सुझाव रखा, इतने तेज बुखार में तुम नहीं कर पाओगे, है ना? नहीं, उसने कहा, मैं खुद करूँगा। पर कब? जवाब नहीं आया। सुबह बहुत जल्दी घर से निकलना है, बुखार की बात छोड़ो, न भी होता तो सुबह जूते पॉलिश करने का वक्त नहीं होता तुम्हारे पास। जवाब फिर भी नदारद। आँखें मुंदी देखकर माँ ने सोचा, शायद नींद आ गई है। बुखार उतरने के लिए आराम करना, बल्कि सोए रहना निहायत ज़रूरी था। सो उसने उसे सोने दिया। पर जूते? बेपॉलिश जूते सर पे सवार थे। बमुश्किल एक घंटा अधैर्य पर काबू रखा और फिर हथियार डाल दिए और खुद जूते लेकर बैठ गई। वैसे भी जूते पॉलिश करने के अपने कौशल पर उसे काफ़ी नाज था। हमेशा की तरह जूते पॉलिश करने में उसे बड़ा मज़ा आया। कैसे उन्होंने उसके हाथों के इशारों पर नई ज़िंदगी पाई। एक पल वे सड़क के गलीज बच्चों की तरह दिख रहे थे तो दूसरे ही पल पब्लिक स्कूल के चमचमाते छात्रों की मानिंद। वाह! अपने चेहरे और प्यार भरे दिल की हूबहू प्रतिछाया देखने के लिए पॉलिश किए जूतों से उम्दा आरसी कभी नहीं मिलेगी। हाथ कंगन को आरसी क्या? वाजिब है, पर दिल तो हम हाथ में लिए नहीं घूमते। उसे चाहिए एक जोड़ी पॉलिश किए जूते। उसे अपने आप पर गर्व हो आया। बड़ी आजिजी से चमचमाते जूते उसके बिस्तर के बराबर रख दिए। आँख खुलते ही उन पर नज़र पड़ेगी। अल सुबह बुखार जांचा। था तो तेज, पर चारा क्या था? संभाल लेगा। उसके लिए नाश्ता तैयार किया गया। मेज पर रख बेटे को बुलाने उसके कमरे में गई तो देखा कि वो हाथ में जूता पकड़े फर्श पर बैठा था। मैंने कल रात पॉलिश कर दिए थे, उसने सगर्व कहा। मालूम है, उसने कहा और ब्रश उठा लिया। तब जाकर उसकी नज़र जूतों पर पड़ी, जहाँ तहां मिट्टी लसड़ी पड़ी थी। पर कैसे? वो मनोयोग से जूतों पर ब्रश मारता रहा, फिर पास रखा कपड़ा उठाकर उन्हें चमकाने लगा।
पर जूते, मैंने तो पॉलिश। उसने निरर्थक संवाद बोला। तभी मुझे बागीचे से मिट्टी लाकर उन पर डालनी पड़ी। मेरे जूते मेरे सिवा कोई पॉलिश नहीं करता। उसका चेहरा जूतों की तरह चमक रहा था। लड़का बीस का हो चुका था। अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को शहर में काम कर रहा था। तभी वहां बीसवीं सदी का मशहूर जलजला आया। मां को आ चुकने पर पता चला। टीवी की मार्फत। देखा, सुना और महसूसा। एक बार नहीं बार बार। वो गोल्डन गेट के पास धसकी जमीन में गिरी मोटर गाड़ी को बार बार दिखला रहे थे। बार बार देखने पर लगता है एक नहीं, अनेक हादसे घट गए। बशर्ते आपका उनसे निजी सरोकार हो। हादसा तभी हादसा बनता है ना, जब किसी को कोई फर्क पड़े। छत्तीस घंटे अकेले हादसे महसूसते को गुजरे। तमाम फोन लाइनें बंद थी, किसी और रास्ते खबर मिलना मुमकिन नहीं था। उससे बात हो पाने का तो सवाल ही नहीं था। छत्तीस घंटे बीत जाने पर आखिर फोन लगा। प्याला टूट गया, उसने कहा। तुम्हारे सब दोस्त दफ्तर में सहयोगी वगैरह सब ठीक हैं? प्याला टूट गया, उसने फिर कहा। किस प्याले की बात कर रहा था वो? कोई कप होगा, जीत में मिला होगा, पर उसे प्याले की परवाह कब से होने लगी? क्या बहुत कीमती था? खासा बेवकूफ महसूस करते हुए उसने पूछा। नहीं, वो खाली मेज के बीचों बीच रखा था, फिर भी टूट गया। तुमने टूटते देखा? हाँ, मैंने तभी मेज के बीचों बीच रखा था, मेज बिल्कुल खाली थी। तुम समझ रही हो ना, मेज पर और कुछ नहीं था, फिर भी वो टूट गया। टकराए बिना गिरकर। वही तो, समझी, जलजला बहुत बुरा था। बुरा नहीं, जलजला बहुत बड़ा था, उसने कहा।